Hello my dear friend, welcome to EDUCATION POINT ONLINE। तो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे। सो फ्रेंड आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं linear differential equation of first order, जो क्लास ट्वेल्व में भी आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है। ठीक है फ्रेंड, चलिए, और यहाँ से जो इंटीग्रेशन का महत्व थोड़ा बढ़ जाएगा, तो आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इंटीग्रेशन का फॉर्मूला एटलीस्ट आप याद कर लें, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। और एक मैंने इंटीग्रेशन का जो लेक्चर बनाया था उसको भी आप अटेंड कर लें। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर जो आपका Linear Differential Equation होगा वो उसके दो स्टैंडर्ड फॉर्म होते हैं। एक स्टैंडर्ड फॉर्म ये है, दूसरा स्टैंडर्ड फॉर्म ये है। पहला स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है बेटा? पहला स्टैंडर्ड फॉर्म है dy by d x plus p y is equals to q, और दूसरा स्टैंडर्ड फॉर्म है d x upon d y plus p x is equals to q. तो आपको बस यहाँ पे ध्यान देना है कि अगर पी वाई का टर्म है तो यहाँ पे सॉल्यूशन y निकलेगा, और p के साथ अगर x है तो इसका सॉल्यूशन क्या निकलेगा, x निकलेगा। ठीक है, चलिए, तो ये देखिए धीरे धीरे जब अपन क्वेश्चंस को लगाएंगे तो खैर इसमें खैर अपन को बहुत सारे क्वेश्चंस करना है, इसमें आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत हो, अपन गेट के भी क्वेश्चंस इसमें करेंगे। बस आपको ध्यान देना है कि ये दो स्टैंडर्ड फॉर्म इसके होते हैं। ठीक है, y के साथ जो होता है बेटा वो होता है p, और यहां पर x के साथ जो होगा वो हो जाएगा p, और राइट हैंड साइड में जो है बेटा वो आपका हो जाएगा q। तो जब भी आपको Linear Differential Equation का क्वेश्चन देगा प्यारा बच्चा, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले p और q निकालना है। ठीक है, जैसे ही आप p और q निकाल लेंगे, देखो p और q बहुत सिंपल है, y के साथ वाला हो जाएगा p और जो राइट हैंड साइड में वो हो जाएगा q। ठीक है, उसके बाद आप निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर IF। ठीक है, उसके बाद आप निकालेंगे IF, जिसको बोलते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर। इसका फॉर्मूला क्या है बेटा IF का, e का power integration p dx, अगर इस वाले स्टैंडर्ड फॉर्म को सेटिस्फाई कर रहा है तो e का पावर इंटीग्रेशन p dy। ठीक है बेटा, उसके बाद इसका निकलेगा कंप्लीट सॉल्यूशन, जिसका फॉर्मूला है y into I F is equal to q into I F d x का इंटीग्रेशन प्लस सी, और यहाँ पर x into I F q into I F d y का इंटीग्रेशन प्लस सी। ठीक है, तो जो ये जो थ्योरेटिकल चीजें होती है ना, इतना दिमाग में नहीं घुसती। मैं अगेन आपको फिर से बोलना चाहता हूँ कि अगर आपका जो Differential Equation है वो लीनियर है तो आपको क्या करना, उसमें P और Q को निकालना है। P निकालने के बाद आप IF निकालिए। ठीक है, अगर आप इस स्टैंडर्ड फॉर्म को मैच कर रहा है तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, और इस वाले स्टैंडर्ड फॉर्म को मैच कर रहा है तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा। इसमें अपन अभी कम से कम मान के चलो तो तीन से चार क्लास अपन लेंगे तो आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है फ्रेंड, चलिए आपको इसको लिख लीजिए, फिर अपन आते हैं क्वेश्चन में, जहां से चीजें मैं आपको और अच्छे से समझा पाऊँ, क्योंकि क्वेश्चंस आपको पता है कि हमेशा से अपन को क्या करता है, हेल्प करता है। ठीक है, चलिए इसको नोट कीजिए, फिर अपन क्वेश्चन के माध्यम से ही सीखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, चलिए नोट बच्चा पार्टी, नोट एट।
चलिए माय डियर फ्रेंड, पहला क्वेश्चन करते हैं Linear Differential Equation का, और पहला क्वेश्चन हमेशा से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो फ्रेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए d y by d x plus y tan x is equals to sec x. तो मैंने आपको क्या बोला कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हाँ ये लीनियर इक्वेशन है, ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर का। तो सबसे पहला काम क्या होगा हमारा, सबसे पहला काम ये होगा कि अपन पी खोजेंगे और क्यू खोजेंगे। देखो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या था बेटा, स्टैंडर्ड फॉर्म था d y by d x plus p y is equals to q. ये आपका क्या था बेटा, स्टैंडर्ड फॉर्म था। इसका मतलब क्या कि y के साथ जो है वो क्या कहलाएगा, p कहलाएगा। तो यहां पर y के साथ कौन है, यहाँ पे y के साथ आपका tan x है। तो यहां पर p जो हो जाएगा बेटा वो क्या हो जाएगा आपका tan x हो जाएगा, और राइट हैंड साइड में जो है वो आपका क्या हो जाएगा, q हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट हैंड साइड पे क्या है बेटा, q हो जाएगा, ये आपका sec x, ठीक है। चलिए यहां तक तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। बोलोगे नहीं सर यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पहले आप स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर लो, है ना। y के साथ वाला आपका क्या हो जाएगा, tan x हो जाएगा, और राइट हैंड साइड में क्या हो जाएगा आपका q हो जाएगा। उसके बाद जो आपको सबसे पहला काम करना है बेटा वो करना है आपको IF निकाल लेना है, मतलब इंटीग्रेटिंग फैक्टर। चलिए तो आप सबसे पहले क्या निकालेंगे इसमें लीनियर इक्वेशन में, आप देख सकते हैं लीनियर इक्वेशन है। सबसे पहले इसका IF निकलेगा। IF का फॉर्मूला होता है E इंटीग्रेशन P D x, ठीक है। चलो तो एक्सपोनेंशियल का इंटीग्रेशन पावर में P, P क्या है बेटा आपका, P है आपका tan x dx, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो tan x का integration sir log sin x होता है, या log sec x, sorry log sec x होता है। tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, log sec x। चलो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत हो। इंटीग्रेटिंग फैक्टर का फॉर्मूला क्या, e का power integration p d x, p की वैल्यू कितनी है बेटा, p की वैल्यू आपकी tan x। तो आप tan x का इंटीग्रेशन करोगे तो ये हो जाएगा log sec x, ठीक। चलिए आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा बचपन में, मैं आपको यहां पर याद दिला देता हूं, अगर आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा नहीं पता मेरे को, देख लो एक बार आप। E का power log a is equals to a हो जाता है, क्योंकि e क्या है आपका एंटी लॉग और ये लॉग है आपका लॉग, तो एंटी लॉग और लॉग क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। तो e का पावर लॉग a की वैल्यू क्या हो जाती है बेटा, a हो जाती है। तो e का पावर लॉग sec x की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी sec x, ठीक है। आपको ध्यान देना ये फॉर्मूले पे, यहाँ पे क्या था, e का पावर लॉग sec x। मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया कि e का पावर लॉग a या तो लॉग x, ये क्या हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ a हो जाता है, मतलब e और लॉग क्या हो जाता है बेटा, कैंसिल हो जाता है। तो e का power log sec a, sec x क्या हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा sec x, ठीक है। चलिए अब यहां पर लगेगा कंप्लीट सॉल्यूशन का फॉर्मूला, है ना। देख लो एक बार, कहीं कंफ्यूजन तो नहीं हो रहा ना आपको। आपने देखा कि हाँ ये Linear Differential Equation है फर्स्ट ऑर्डर का, उसके बाद आपने क्या किया, यहाँ पे फटाक से P और Q खोज लिया। और मैंने आपको क्या बोला था बेटा कि आप यहाँ पे देख लो Y वाला टर्म है, तो Y वाला टर्म के लिए जो आपका IF का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, इंटीग्रेशन P dx। अगर यहाँ पर x होता है तो ये इंटीग्रेशन P dy हो जाता, ठीक है। चलिए तो फिर P की वैल्यू टेन एक्स थी, tan x d x, tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग सेक एक्स, तो ये हो गया e का पावर लॉग सेक एक्स, ठीक है। और मैंने आपको यहाँ पर एक और फॉर्मूला बताया कि e का पावर लॉग a क्या हो जाता है, a हो जाता है, तो e का पावर लॉग सेक एक्स क्या हो जाएगा आपका, सिर्फ और सिर्फ सेक एक्स हो जाएगा। ये आपका क्या है, IF, है ना। और पहला क्वेश्चन यार, अभी इसमें कम से कम नहीं भी तो अपन दस बारह क्वेश्चन करेंगे, मत घबराओ, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं कंप्लीट सॉल्यूशन की तरफ। कंप्लीट सॉल्यूशन क्या था फॉर्मूला बेटा उसका, y into I F is equals to integration q into I F d x plus c, है ना। यही था फॉर्मूला आपका कंप्लीट सॉल्यूशन का, ठीक है। चलिए बोलोगे सर कंप्लीट के स्पेलिंग गलत लिखी, <laughs> सही कर लेना। चलिए तो y तो y रहेगा, IF के जगह पे क्या आ जाएगा बेटा, IF के जगह पर आ जाएगा sec x, integration q, q क्या है बेटा आपका sec x है, तो q की वैल्यू हो जाएगी आपकी sec x, और IF की वैल्यू भी क्या आई है आपकी sec x dx plus c, ठीक है। चलो तो y into sec x is equals to sec into sec क्या हो जाएगा बेटा आपका, ये हो जाएगा sec स्क्वायर x, ठीक है, dx प्लस सी। अब इसको क्या करना है अपन को, इंटीग्रेट करना है। देख लो y की जगह y, IF की जगह पे sec x, q की जगह पर sec x और IF की जगह पे sec x, sec x sec x क्या हो गया आपका sec square x dx plus c। चलो आपको फॉर्मूला पता होगा, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। Integration of sec square x क्या होता है आपका, टेन एक्स होता है, अगर आपको ध्यान हो तो। चलिए तो y into sec x is equals to tan x plus c। आप यहाँ पे भी सॉल्यूशन छोड़ सकते हैं और या तो आप इसको इस तरफ भी भेज सकते हैं sec x को। यहाँ देख लो, या तो यहाँ पे सॉल्यूशन मत छोड़ो, y की वैल्यू निकाल दो आप, sec x को क्रॉस में इधर भेज दो, तो tan x plus c upon sec x। चाहो तो इसको और सॉल्व कर सकते हो, या तो यहीं पर आप क्या करो आंसर छोड़ दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है फ्रेंड। देख लो हमने किस तरीके से प्रोसेस किया। और ये मैंने क्या बोला, पहला क्वेश्चन है, है ना। पहला क्वेश्चन कभी भी आपको एक कंप्लीट इन्फो नहीं देता, लेकिन हाँ एक प्रोसेस ये पता चला कि जब भी आपको linear differential equation of first order देगा तो आप सबसे पहले P और Q निकालेंगे, उसके बाद आप IF निकालेंगे, IF निकालने के बाद जो आपका कंप्लीट सॉल्यूशन का जो फॉर्मूला है उसमें वैल्यूज को पुट करके उसको आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है फ्रेंड, चलिए इसको नोट कर लीजिए, फिर अपन एक और क्वेश्चन करते हैं जहां से चीजें और क्लियर होंगी। ठीक है फ्रेंड, नोटेड बच्चा पार्टी, नोट इट। चलिए माय डियर फ्रेंड एक और बहुत प्यारा क्वेश्चन करते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन मैंने लिया है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, d y by d x plus y is equals to one. तो अगर आप इसको अच्छे से लिखेंगे तो मैं क्या इसको लिख सकता हूँ, d y by d x plus one y is equals to one. लिख दिया मैंने वन वाई, कोई बात नहीं, कोफिशिएंट मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो प्यारा बच्चा जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता था हमारा वो क्या होता था, तो स्टैंडर्ड फॉर्म होता था हमारा d y by d x plus p y is equals to q. ये हमारा क्या होता था, लीनियर इक्वेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म होता था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं y के साथ यहाँ पर कौन है, कुछ नहीं है तो बेटा वन होगा, इसलिए मैंने वन यहाँ पे हाईलाइट कर दिया, और कोई दिक्कत की बात नहीं, वरना बोलोगे सर कुछ है ही नहीं, जीरो ना ले लो, डर लगता है भाई आप लोगों से मुझे। ठीक है, चलिए तो y की वैल्यू, y के साथ यहाँ पे कौन है, वन है, तो यहाँ पर आप p की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, p की वैल्यू आप वन लिख सकते हैं, और राइट हैंड साइड में जो होता है वो होता है q, तो यहाँ पर q की वैल्यू वन होगी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन कुछ भी हो घबराने का जरूरत नहीं है, अपने कंसेप्ट पे फोकस करो। कंसेप्ट क्या कहता है, कंसेप्ट ये कहता है आप P और Q को खोजिए, कोई बात नहीं वन वन है तो रहने दीजिए, अपने बाप का कुछ नहीं जाता। ठीक है, चलिए P और Q हमने खोज लिया इस इक्वेशन से। अब अपन को क्या चाहिए बेटा, अपन को चाहिए IF। IF का फॉर्मूला क्या होता है, E का पावर इंटीग्रेशन P dx। ठीक है बेटा, चलो तो E integration P dx, P की वैल्यू कितनी है one dx, one into d x क्या हो जाएगा बेटा, वन इंटू डी एक्स हो जाएगा dx, और dx का इंटीग्रेशन x होता है, तो ये IF क्या निकल गया बेटा, IF निकल गया e का पावर x। ठीक, चलो अब आते हैं कंप्लीट सॉल्यूशन की तरफ। ठीक है, कंप्लीट सॉल्यूशन का फॉर्मूला क्या है बेटा, y into I F is equals to integration q into I F d x plus c, यही फॉर्मूला बेटा। चलिए वैल्यूज को यहां पर पुट करते हैं।
तो y इंटू आई एफ की वैल्यू क्या है बेटा, आई एफ की वैल्यू है e का पावर x, तो आई एफ हो जाएगा e का power x integration q, q क्या है बेटा, q की वैल्यू है वन, तो q की वैल्यू यहाँ पर वन रख दो, और आई एफ की वैल्यू क्या है बेटा, आई एफ की वैल्यू है e का power x dx plus c, ठीक है। चलो तो y इंटू ई का पावर x, देखो इंटीग्रेशन वन इंटू ई का पावर x क्या हो जाएगा, e का power x dx plus c, ठीक है प्यारा बच्चा, बोलोगे यस सर। तो y इंटू ई का पावर x, ठीक है, e का पावर x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, e का पावर x ही होता है, और प्लस c, e का पावर x को क्रॉस में इधर भेज दो, तो y इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, e का power x plus c upon e का पावर x। आप इसको यहाँ पर आंसर छोड़ सकते हो, या तो आप इन दोनों को इसमें डिवाइड कर दो, या तो इस तरीके से भी कर सकते हो आप इसको, y is equals to e का पावर x अपॉन e का power x plus c upon e का पावर x, e का पावर x e का पावर x कैंसिल हो गया, तो y is equals to one plus c upon e का पावर x। तो रहने दो, इतना करने की जरूरत आपको नहीं है, आप यहाँ पर भी आंसर छोड़ सकते हो, ठीक है बेटा। चलिए तो एक और क्वेश्चन करते हैं जहां से चीजें और समझ में आएंगी आपको, ठीक है बेटा। देख लो यहाँ पर कोई ऐसा दिक्कत तो नहीं है कि सर ने क्या बोल दिया, देख लो कोई दिक्कत की बात तो नहीं ना भैया, वरना बोलोगे नहीं सर दिक्कत है, आप घटिया पढ़ाते हो। P और Q निकालो, उसके बाद हमने सिर्फ और सिर्फ IF निकाला, IF के बाद कंप्लीट सॉल्यूशन में वैल्यूज पुट करके उसको सिंप्लीफाई कर दिया, ठीक है। चलिए इसको नोट कीजिए, एक और क्वेश्चन करते हैं, है ना, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा क्या करना है। फिलहाल एक और क्वेश्चन करने के बाद अपन आगे के बारे में बात करते हैं, ठीक है। चलिए इसको नोट कीजिए प्यारा बच्चा, नोट बच्चा पार्टी, नोट इट। चलिए माय डियर फ्रेंड एक और प्यारा क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन देखिए मैंने यहाँ पे लिखा आपके लिए, क्या है क्वेश्चन बेटा, dy upon dx plus y upon x is equals to x square. ये आपका Linear Differential Equation है। तो आप क्या इसको इस तरीके से लिख सकते हो बेटा, क्वेश्चन जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे, अच्छे से नहीं पढ़ोगे, आगे चल के बहुत कंफ्यूजन होगा आपको। तो आप समझिए ऑर्डर क्या होता है, डिग्री क्या होता है। ये देखो Linear Differential Equation of first order है। आप देखोगे अगर इस डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर क्या है, ऑर्डर आपको वन है। तो जब आपका ऑर्डर वन होगा तब आपका दिमाग काम करेगा कि क्या ये लीनियर है या लीनियर नहीं है, ठीक है। तो अभी मैंने क्या बोला, अभी तो स्टार्टिंग है, लेकिन अगर अपन थोड़ा सा डिले करेंगे तो अपन बहुत गंदा फंसेंगे। अच्छे से पढ़ो, ठीक है। जो इंस्ट्रक्शंस मैं आपको दे रहा हूं, इससे पहले बेटा आप अगर आगे बढ़ना चाहते हो, मैंने प्लेलिस्ट में आईलेट भी इंक्लूड कर दिया है। आप आईलेट को इंटीग्रेशन जो होता है ना, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, आईलेट आप थोड़ा सा देख लेना, वहां पर आपको पता चल जाएगा कि u इंटू वी का इंटीग्रेशन कैसे होता है, क्योंकि इसके नेक्स्ट लेक्चर में पहला क्वेश्चन वही होगा जो आईलेट के हिसाब से सॉल्व होगा।
तो मैं नहीं चाहता हूं कि आप कहीं भी फंसे। आप इसके बाद अगर आप देखना चाहते हो लेक्चर को तो आप आईलेट पढ़ लेना, ठीक है, आपको प्लेलिस्ट में ही मिल जाएगा। इंटीग्रेशन लेक्चर वन है, उसका लेक्चर टू मैंने आईलेट ही रखा है, और नहीं मिलता तो आप मुझे व्हाट्सअप करना कि सर मुझे आईलेट का लेक्चर नहीं मिला, वैसे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, ठीक है। चलिए फ्रेंड, तो क्या हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, D y by d x plus one upon x y is equals to x square. बोलोगे सर ठीक है, आप इस तरीके से लिख सकते हो। Y अपॉन एक्स को मैं लिख सकता हूं one upon x into y, ठीक है। चलिए स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है बेटा, स्टैंडर्ड फॉर्म होता है d y by d x plus p y is equals to q, ठीक है। और आज का जो क्वेश्चन है वो तो बहुत सिंपल ले रहे हैं अपन कि स्टैंडर्ड फॉर्म में दिया हुआ है, लेकिन अपन जब आगे के क्वेश्चंस करेंगे तो वहां पर ऐसे क्वेश्चंस भी लगाएंगे जब अपन को स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं दिया हुआ होगा, तो अपन को क्या करना पड़ेगा, पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में मतलब करना पड़ेगा, ठीक है। तो खैर वो आगे की बात है, अपन देखेंगे क्या कर सकते हैं। चलिए, तो यहां से p की वैल्यू क्या हो गई बेटा, वन अपॉन एक्स, और q की वैल्यू क्या हो गई, एक्स स्क्वायर। इतना तो पता चल गया कि हाँ भाई y वाले को छोड़कर जो होता है वो होता है आपका p की वैल्यू, किसमें, dy upon d x वाले में। जब dx upon dy वाला करेंगे तो ये भी तो खैर आपको x वाले को छोड़कर वो p होगा, तो उस समय की बात करेंगे अपन, ठीक है। चलो फिलहाल बिल्कुल कंफ्यूज मत हो, अपन एक टाइप का क्वेश्चन करें ताकि आप कंफ्यूज ना हो। जब मैं पैटर्न बदलूंगा तो वहां पे मैं आपको और अच्छे से समझाऊंगा। चलिए, तो यहाँ पर p की वैल्यू क्या हो गई, y को छोड़कर क्या है, वन अपॉन एक्स, तो p की वैल्यू हो गई वन अपॉन एक्स, और जो q की वैल्यू हो गई वो हो गई एक्स स्क्वायर, ठीक है बेटा। चलो स्टैंडर्ड फॉर्म के हिसाब से ये मैच कर रहा है। फिर जब अपन दूसरा टाइप का करेंगे तो वो भी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखकर मैं मैच करवा दूंगा, ठीक है। ये कौन सा अपन पढ़ रहे हैं, d y by d x वाला पढ़ रहे हैं। आगे पढ़ेंगे जब d x upon d y वाला, तब वहां पे बात करेंगे। फिलहाल मैं बेवकूफ था जो मैंने यहाँ पर आपसे वो बात की, ठीक है। चलिए अब आप क्या निकालिएगा, सबसे पहले आप निकालिएगा I F, जिसका फॉर्मूला होता है ई का power integration P d x, ठीक है, इस वाले स्टैंडर्ड फॉर्म के लिए। P की वैल्यू कितनी है, one upon x d x. चलिए सभी गधों को पता है कि वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग एक्स। तो इस पूरे का सॉल्यूशन क्या हो जाएगा बेटा, एक्स हो जाएगा। क्यों एक्स हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया बेटा, मैंने आपको बताया है ई का power log a is equals to a हो जाता है। तो यहाँ पर e का पावर लॉग एक्स है तो सिर्फ और सिर्फ क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। चलिए ये बात तो आपको एक नहीं पता चली, तो ये क्या है हमारा I F, ठीक है। E का पावर लॉग एक्स क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एक्स हो जाएगा। अगर यहाँ पर e का पावर लॉग साइन एक्स होता तो यहाँ पर क्या हो जाता, साइन एक्स होता। अगर ये e का पावर लॉग कॉस एक्स होता तो ये हमारा कॉस एक्स हो जाता। चलिए अब आते हैं कहाँ पर बेटा, अब आते हैं कंप्लीट सॉल्यूशन की तरफ।
कंप्लीट सॉल्यूशन, ठीक है। क्या है complete solution? y into I F है ना, इस वाले स्टैंडर्ड फॉर्म के लिए कंप्लीट सॉल्यूशन का फॉर्मूला ये है, ठीक है। जब नेक्स्ट टाइप पढ़ेंगे तब उसमें बदलेगा, लेकिन तब तक अपन को आइडिया हो चुका होगा किस तरीके से करना है। चलो, तो y इंटू आई एफ की वैल्यू कितनी है बेटा, x, और यहाँ पर q की वैल्यू कितनी है, q की वैल्यू है आपकी एक्स स्क्वायर, देख लो, और आई एफ भी क्या निकला है, x d x plus c। तो ये हो जाएगा y into x, x into x, ये हो जाएगा आपका x cube d x plus c, ठीक है बेटा। चलिए यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला इन्वॉल्व होगा इंटीग्रेशन का, x का पावर n, जो होता है x का power n plus one upon n plus one, ठीक है बेटा। चलो तो y इंटू एक्स ये हो जाएगा x क्यूब, क्या हो जाएगा आपका x का power four upon four plus c, ठीक है बेटा। चलो x को क्रॉस में इधर भेज दो तो सिर्फ और सिर्फ y बचेगा, तो ये हो जाएगा x का power four upon four plus c upon में क्या हो जाएगा बेटा x। चाहो तो आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, x इसमें भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, x का power four upon four x और प्लस सी अपॉन एक्स, मतलब x इसमें भी मल्टीप्लाई हो गया और x आपका इसमें भी मल्टीप्लाई हो गया, तो x से ये कट जाएगा पावर फोर, ये हो जाएगा क्यूब। तो यहाँ पर आप आंसर क्या लिख सकते हो बेटा, देख लो, कंफ्यूजन तो नहीं ना। अच्छा मैं ऐसे लिख देता हूँ, x को क्रॉस में नीचे भेजा तो x का power four upon four plus c, ये आपका x, x इसमें भी चला जाएगा और x इसके साथ भी डिवाइड हो जाएगा, तो x का power four upon four x और एक इसमें भी चला जाएगा तो c अपॉन एक्स, ये x से x का पावर कट जाएगा, क्यूब हो जाएगा। तो यहाँ पर अपन को आंसर क्या मिलेगा बेटा, आंसर मिलेगा y is equals to x cube upon four, ठीक है, प्लस c अपॉन एक्स। ये आपका क्या हो गया बेटा, सॉल्यूशन हो गया। तो यहाँ के बाद आप अपने लेवल पे भी सॉल्व कर सकते हो किस तरीके से आपको सॉल्व करना है, है ना। मेरा इन्वॉल्वमेंट इसमें जरूरी नहीं है कि मैं जिस तरीके से बता रहा हूँ उसी तरीके से करें। चलिए फ्रेंड, तो हमने आज क्या सीखा, हमने आज स्टैंडर्ड फॉर्म इस पे ज़्यादा जोर दिया, d y by d x plus p y is equals to q, इस वाले स्टैंडर्ड फॉर्म पे आज हमने जोर दिया कि अगर ऐसा कुछ होता है तो आप p और q निकालिए, उसके बाद आप I F निकालिए, I F के बाद कंप्लीट सॉल्यूशन में वैल्यूज को पुट कीजिए और उससे क्या निकलेगा बेटा, आपका y का वैल्यू निकलेगा।
है ना। और अभी आगे जो अपन लेक्चर पढ़ेंगे उसमें भी इसी स्टैंडर्ड फॉर्म में थोड़ा सा जोड़ देंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टैंडर्ड फॉर्म है, बाकी दूसरे वाले पे भी देंगे जब dx अपॉन dy होगा। चलिए अब आपको क्या करना प्यारा बच्चा, अगर आपको आईलेट आ रहा है तो ठीक है, आप इसके बाद का लेक्चर अटेंड करो, और अगर आपको आईलेट नहीं आता है, मतलब इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स या तो आता है, रिवीजन करना चाहते हो, प्लेलिस्ट में खोजो लेक्चर नंबर 2 ऑफ इंटीग्रेशन, आप आईलेट पढ़कर यहाँ तक आओ। मैंने क्या बोला बेटा, आपको क्लास 8 की भी जरूरत होगी, वो मैं पढ़ाऊंगा आपको। यहाँ पर इसके बाद वाले लेक्चर में आईलेट की जरूरत होने वाली, तो मैं आपको यहाँ पे पहले ही बता दे रहा हूँ कि अगर आपको आईलेट आता है तो आप आगे कंटिन्यू कर जाइए, और अगर आपको आईलेट में थोड़ा बहुत दिक्कत है तो आप पीछे जाइए, lecture number 2 of integration attend करके जब कीजिए, क्योंकि फिर वहाँ कंफ्यूजन का कोई सीन मेरे को नहीं चाहिए किसी भी लेक्चर में, मैं उस तरीके से कर ही नहीं रहा हूँ। अगर क्लास टेंथ की चीज़ है, एट की चीज़, मैं सब बता कर आऊँगा, तो रेफरेंस लेके चलना है कि आपको इससे बा-, इसके बाद क्या करना है, इससे पहले क्या करना है, सारी बातें मैं बता कर आपको चलना। चलिए तो अभी डेमो चल रहा है फ्रेंड, आप आई होप आप इंजॉय कर रहे हैं। एंड अगर जो भी बच्चा इस लेक्चर को यहाँ तक पढ़ा, अपना नाम जरूर कमेंट करें, ताकि मुझे एक आइडिया हो जाएगा कि हाँ कौन से बच्चे ने यहाँ तक अच्छे से पढ़ाई की है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, जहाँ पर अपन वही पढ़ेंगे Linear Differential Equation of first order. तब तक अपने और अपनों का खूब ख्याल रखें। आई होप ये बात आपको समझ में आई होगी। ठीक है, take care, bye bye, tata.